Spark 20 series smartphones.
क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, मैं जानता नहीं उन पर क्यों रेड चल रही है और हमारा तो कंसर्न ये है कि जो ईडी की हरकतें हैं, जो राजनीति से प्रेरित हैं और केस कुछ भी हो, सीधे सीधे राजनीतिक और चुनाव में हस्तक्षेप करने के लिए जो ईडी का दुरुपयोग हो रहा है, उसके हम लोग खिलाफ में हैं। बाकी कौन क्या रेड करता है, किस केस में है, क्योंकि उसकी कोई जानकारी नहीं है, तो उसमें मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा।
सर, वरुण गांधी को लेकर कि आपकी पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी कह रहे हैं कि कांग्रेस में अगर वो शामिल होना चाहें, इस तरीके की बातें कर रहे
देखिए, ये तो वो जानेंगे, वो सीनियर लीडर हैं और हमारे यहाँ सिस्टम होता है कि अगर मुझे नहीं मालूम है कोई बातचीत चल रही है नहीं चल रही है, इसका कोई अंदाजा नहीं है, तो जो हमारा शीर्ष नेतृत्व है, कौन ज्वाइन करता है कौन नहीं करता, ये वही निर्णय लेते हैं। हम बेहतर है आप उन्हीं से पूछें।
हैं। सर, बीआरएस रेवंत रेड्डी और राहुल गांधी के बयानों की, वो कह रहे हैं कि राहुल गांधी कहते हैं कि आ, आ, लीकर स्कैम हुआ है आ, और कार्रवाई गलत हो रही है। इधर रेवंत रेड्डी कहते हैं कि के कविता जो हुई है अरेस्ट ठीक हुई है। पीएम मोदी की राहुल गांधी आलोचना करते हैं, रेवंत रेड्डी बड़ा भाई उनको कहते हैं।
देखिए साहब, ये मेरे ख्याल से इनमें समझ कम है। कहीं भी राहुल जी ने या हम में से किसी ने जो लिकर स्कैम हुआ है, वो क्या हुआ है, क्या केस चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, इस पर कोई टिप्पणी नहीं है। हम तो ईडी की कार्रवाई जो गलत तरीके से होती है उस पर टिप्पणी करते हैं। ठीक है, अब या तो वो नेता बेचारे नासमझ होंगे या अपनी राजनीति चमकाने के लिए बोल रहे होंगे, तो वो जाने। दूसरा, कोई भी मुख्यमंत्री जब प्रधानमंत्री से मिलने जाता है या प्रधानमंत्री से गुहार करता है, काम करता है, तो एक वर्किंग संबंध भी होता है, ठीक है। और किसी को बड़ा भाई कहना, छोटा भाई कहना हमारी संस्कृति और संस्कार का हिस्सा है। हम किसी के विरोध में भी हो सकते हैं। अटल जी के हम विरोध में थे, लेकिन अटल जी का सम्मान करते थे। बहुत से लोग हैं बीजेपी में जिनके हम विरोध में थे, जिनका सम्मान करते थे। अगर सामने आएँगे तो उनको प्रणाम करेंगे, उनको इज्जत के और सम्मान के शब्दों से हम लोग कहेंगे। अब अगर ये संस्कृति संस्कार नहीं समझते तो ये जाने, हो सकता है इनके अंदर में सिर्फ राजनीतिक दुश्मनी में उल्टे शब्द कहे जाते होंगे। हमारे यहाँ तो कम से कम नहीं कहे जाते हैं। कम से कम कांग्रेस की संस्कृति में तो हम चाहे विपक्ष का हो चाहे अपने यहाँ का हो, उम्र का, ओहदे का, इसका लिहाज करते हैं और सम्मान से बात करते हैं हर किसी के बारे में। आलोचना अलग है, आलोचना करेंगे लेकिन सम्मान के साथ करेंगे।
रवनीत बिट्टू
पर ठीक है साहब, कोई आदमी जिसको कहते हैं ना राजनीतिक रूप से अगर सुसाइड करना चाहे तो वो जाने। वो कई दिनों से मुझे लग रहा था कि वो कोलाहल में हैं, क्योंकि दिख रहा था कहाँ से कि सर किसी चीज से विचलित है। बाकी ये उनका निर्णय है।
एक आखिरी सवाल सर, दिलीप घोष तो वहाँ की बेटी बताते हैं और त्रिपुरा जाती वहाँ की बेटी डिसाइड कर लें, उस पर बीजेपी की तरफ से भी उनसे नोटिस भेजा गया है उनको, और जवाब मांगा गया है। आपको लगता है इस तरीके के बयानों से नेताओं को?
बिल्कुल बिल्कुल बचना चाहिए। बल्कि इसमें तो मैं ये ये नहीं जानता कि नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन क्यों नहीं उस पर इन्होंने कार्रवाई की है, क्योंकि देखिए ये पहली चीज दिलीप जी को समझा दें कि वो खुद क्या हो क्या नहीं हो वो जाने, लेकिन कहीं इस पूरे देश में हम लोग जहां भी जाते हैं अपने आप को वहां का बेटा, वहां की संस्कृति, वहां के संस्कार, वहां की भाषा से जुड़ा पाते हैं। प्रधानमंत्री ने भी कई कई जगहों पे कहा है कि हर इलाके के उनसे संबंध होते हैं और ये किसी भी राजनेता का है। हम लोग राजनेता ही नहीं, सामान्य जन भी इस देश में जाता है, क्योंकि ये पूरा भारत एक है। हमारी भाषाएं अलग हो सकती हैं, पहचानें अलग हो सकती हैं, क्षेत्र अलग हो सकते हैं, संस्कृति संस्कारों में अंतर हो सकता है, लेकिन उसके अलावा हम सब भारतीय एक हैं। तो हम अपने आप को हर जगह का बेटा बेटी मानते हैं।